अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा की किताब से चैप्टर नंबर नाइन पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है hindustaniaayinkemeyamaar doctor bhimrao ambedkar। देखिए, हिंदुस्तानी आइन का मतलब होता है हमारा भारतीय संविधान। हम लोगों का जो भारत का संविधान है उसी को हम लोग उर्दू में हिंदुस्तानी आइन कहते हैं, यानी कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान को ही उर्दू में हिंदुस्तानी आइन कहते हैं। और मेमार का मतलब होता है शिल्पकार, निर्माता, यानी कि हमारे भारतीय संविधान के निर्माता, हमारे भारतीय संविधान को बनाने वाले कौन है? doctor bhimrao ambedkar। देखिए, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था ना, तो उस वक्त हमारे हिंदुस्तान के सभी लोग बिखरे हुए थे। जब बंटवारा हुआ था तो कोई हमारे हिंदुस्तान में कायदा कानून था ही नहीं, लोगों को एकजुट करके हमारे हिंदुस्तान में रखना था। उस वक्त सबसे बड़ा मुद्दा ये था कि हमारे देश को, हिंदुस्तान को कैसे चलाया जाए। सभी लोग बिखरे हुए थे, कोई कायदा कानून नहीं था। आजकल जो है परिवार के जो मुखिया है, मेन सदस्य जो परिवार को चलाते हैं, उनको परिवार चलाना इतना बड़ा मुश्किल का काम हो गया है। तो सोचिए उस वक्त देश को चलाना था, देश में लाखों करोड़ों की संख्या में लोग रहते हैं और उनको एकजुट करके रखना था हमारे हिंदुस्तान देश में, ठीक है। तो उस वक्त सबसे बड़ा मुद्दा यही था कि कैसे रूल और रेगुलेशन, कायदा कानून बनाया जाए जिससे एक हिंदुस्तान देश को चलाया जा सके। तो कायदा कानून यानी कि भारत के संविधान को, हमारे हिंदुस्तान के संविधान को जो बनाने का अहम योगदान दिए थे वो दिए थे doctor bhimrao ambedkar। इसीलिए इनको कहा जाता है hindustaniaayinkemeyamaar, यानी कि भारतीय संविधान के निर्माता, आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो इस चैप्टर में हम लोग पूरी डिटेल्स doctor bhimrao ambedkar के बारे में जानेंगे, ये कहाँ कहाँ जाकर पढ़ाई की, अपनी ज़िंदगी में क्या क्या किए, सारी चीज़ doctor bhimrao ambedkar के बारे में जानेंगे। इतना तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा कि ये जो चैप्टर है ये एक मजमून है, यानी कि निबंध है, ऐसे है। और किस पर ये मजमून लिखा गया है, तो doctor bhimrao ambedkar पर लिखा गया है, ठीक है। तो चलिए हम लोग फटाफट doctor bhimrao ambedkar के बारे में सारी डिटेल्स जान लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन तो पूछ ही देता है, कोई शक नहीं है, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और जो लोग मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं वो वीडियो को लाइक शेयर वगैरह कर दें, ठीक है। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। देखिए, सैकड़ों सालों से ये प्रथा चली आ रही थी, अभी ऐसा नहीं है, आज से बहुत साल पहले की बात मैं कर रही हूँ। और बहुत सैकड़ों सालों से वो प्रथा चली भी आ रही थी कि जितने भी अछूत और दलित जात के लोग थे उनको समाज में कोई हक ही नहीं था, कोई दर्जा ही नहीं था। सभी लोग उनको मतलब नीचे जाति के समझते थे, नफ़रत और हकारत भरी नज़रों से देखा करते थे। जितने भी ऊंचे जाति के लोग हैं ना, वो अछूत और दलित जाति के लोगों को मतलब छूना तो दूर, अपने सामने खड़ा भी नहीं होने देते थे। मतलब अछूतों को कोई हक नहीं था इस समाज में। उनका सिर्फ यही काम था कि वो जाकर सड़क पर झाड़ू लगाए, नहीं तो चप्पल बुने, चप्पल को सिलने वाला काम नहीं होता है वो करे, नहीं तो कूड़ा कचरा साफ करे। मतलब उनको कोई समाज में हक ही नहीं था। ना वो मंदिर जा सकते थे, मंदिर में एंट्री कर सकते थे, ना कुएं से पानी भर सकते थे। मतलब सबसे नीचा और हकारत भरी नज़रों से उनको देखा जाता था। और इसी अछूत और दलित ज़ात में जो है ना doctor bhimrao ambedkar की पैदाइश हुई। doctor bhimrao ambedkar जो है वो अछूत जात से ही बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो हालांकि वो आगे जाकर अपना धर्म चेंज कर लिए, बुद्ध मजहब अपना लिए, लेकिन उनकी पैदाइश अछूत जात में ही हुई थी। अछूत जात के मराठी बोलने वाले मेहार खानदान में, याद रखिएगा, दलित अछूत जात के मराठी बोलने वाले मेहार खानदान में डॉक्टर भीमराव की पैदाइश हुई थी। यहाँ पर क्वेश्चन पूछ देता है कि बताइए doctor bhimrao ambedkar के जो महार खानदान था वो कौन सी भाषा बोला करता था, और ऑप्शन में दे देगा अलग अलग और उसमें मराठी भी दे देगा, तो आप लोग मराठी ठीक करके आइएगा। सोचिए इतना डीपली जाकर क्वेश्चन पूछता है। तो जहाँ जहाँ मेन मेन पॉइंट है मैं आप लोगों को पहले से ही सतर्क कर दे रही हूँ कि यहाँ यहाँ याद रखिएगा। तो मराठी बोलने वाले मेहार खानदान में doctor bhimrao ambedkar की पैदाइश हुई थी। कब? तो 14 अप्रैल अट्ठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को महू सेंट्रल इंडिया में, ठीक है। आगे बढ़िए, इनके वालिद यानी कि इनके पिताजी का नाम है रामजी मालोजी सकपाल। यूनिक नाम है, आप लोगों को याद हो जाएगा, रामजी मालोजी सकपाल। और इनकी वालिदा यानी कि इनकी माँ का नाम है भीमबाई, ठीक है। और इन्हीं के मतलब माँ के नाम पर ही बेटे का नाम रख दिया गया doctor bhimrao ambedkar. अपने वालिदीन के चौदहवीं और सबसे छोटे औलाद थे। देखिए doctor bhimrao ambedkar के जो माता पिता थे रामजी मालोजी सकपाल और भीमबाई, इनके टोटल चौदह औलाद थे, चौदह बेटे और बेटियां थी। और जो सबसे छोटे थे, चौदहवीं मतलब औलाद थे, वो भीमराव अंबेडकर ही थे, सबसे छोटे, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़िए, सब लोग उन्हें प्यार से भीमा कहते थे। ये जो doctor bhimrao ambedkar है ना, ये अपने माता पिता के चौदहवीं औलाद से सबसे छोटे, तो इसीलिए सभी लोग इनको प्यार से भीमा बुलाते थे। लेकिन उन्होंने भीमराव अंबेडकर के नाम से ही अपनी तालीम मुकम्मल की। भले इनको लोग भीमा कहकर पुकारते थे, लेकिन अपनी ये जो तालीम यानी कि शिक्षा पढ़ाई किए वो doctor bhimrao ambedkar के नाम से ही पढ़ाई पूरी की, ठीक है। अपने दादा मालोजी की तरह उनके वालिद रामजी सकपाल बरतानवी सरकार के फ़ौज में मुलाजिम हुए। देखिए अपने इनके दादा का नाम है मालोजी, याद रखिएगा, क्या नाम है? मालोजी। और इनके दादा जो थे ना वो मतलब बरतानवी सरकार, उस वक्त बरतानवी सरकार चल रही थी, तो बरतानवी सरकार के फ़ौज में ये जॉब करते थे। तो वहाँ का रूल था कि जो भी फ़ौज में जॉब कर रहा है उसके लिए एक स्कूल खोला गया था ताकि उसके परिवार वालों को पढ़ाया जा सके। तो जो दादाजी थे मालोजी, मालोजी के जो बेटे थे रामजी मालोजी सकपाल, तो दादाजी की वजह से इनके बेटे रामजी मालोजी सकपाल फ्री में उस स्कूल में पढ़ाई कर लिए। रामजी मालोजी सकपाल भले ही doctor bhimrao ambedkar के पिता है, लेकिन बेटे तो मालोजी के हैं ना, ठीक है, तो मालोजी की वजह से इनके पिता क्या किए, रामजी मालोजी सकपाल एक मतलब वो फ्री में पढ़ाई कर लिए, शिक्षित हो गए और फिर उसी फौज में वो भी जॉब करने लगे। रामजी मालोजी सकपाल डॉक्टर भीमराव के पिता फौज में काम करने लगे। और चौदह, देखिए यहाँ पर चौदह बरस तक यानी कि चौदह साल तक रामजी फौजी स्कूल में हेडमास्टर रहे। चौदह सालों तक जो डॉक्टर भीमराव के पिताजी थे रामजी मालोजी सकपाल, वो उस फौजी स्कूल में हेडमास्टर रहे थे। ठीक है, और सबकदोशी के वक्त उनका ओहदा सूबेदार मेजर का था। जब वो रिटायरमेंट होने वाले थे तो उस वक्त उनको उनका पोस्ट क्या था, मतलब उनको चेंज हेडमास्टर से उठाकर उनको सूबेदार मेजर बना दिया गया था। ठीक है, और भीमराव की उम्र अभी दो बरस की ही थी कि उनके वालिद फ़ौज की मुलाजमत से सबकदोश हो गए। अभी भीमराव अंबेडकर दो ही साल के थे कि जो इनके पिता है रामजी मालोजी सकपाल, वो जिस फौजी स्कूल में काम करते थे जहाँ के वो सूबेदार मेजर थे, वहाँ से उनका रिटायरमेंट हो गया, वो रिटायर हो गए। ठीक है, आगे बढ़िए। खानदान सेंट्रल इंडिया को छोड़कर कोंकण इलाके में दापोली मुकाम पर जा बसा। तो जब भीमराव अंबेडकर के पिताजी का फौजी स्कूल से रिटायरमेंट हो गया तो उनका जो ख़ानदान है वो सेंट्रल इंडिया को छोड़कर, जहाँ पर भीमराव अंबेडकर की पैदाइश हुई थी ना महू सेंट्रल इंडिया में, तो अब वो महू सेंट्रल इंडिया को छोड़कर कोंकण इलाके में चले गए। ठीक है, और वो भी नहीं तो कहाँ पर, दापोली नाम के जगह पर जहाँ बसे और जहाँ पाँच साल की उम्र में अंबेडकर का स्कूल में दाखिला हुआ। सबसे पहले पाँच साल की उम्र में जो है भीमराव अंबेडकर का स्कूल में एडमिशन हुआ। ठीक है, आगे बढ़िए। जल्द ही राम जी को सितारा में नौकरी मिल गई और इस और इसीलिए इनका जो खानदान है सितारा चला गया। भीमराव अंबेडकर के जो पिताजी थे वो कोंकण इलाके में अपने खानदान को लेकर चले गए थे, वहाँ पर जाकर बस गए थे, लेकिन जल्द ही उनको ना सितारा में नौकरी मिल गई। ठीक है, और फिर वो अपने ख़ानदान को सितारा में लेकर चले गए। ठीक है, जहाँ छावनी में गवर्नमेंट हाई स्कूल में दाखिला हुआ और यहीं से अपने नाम के आगे अंबेडकर लगाना शुरू। ये जब ये लोग सितारा में आ गए, इनके जो पिताजी है अपने ख़ानदान को सितारा में लेकर चले आए, तो सितारा के ही छावनी नाम के जगह में doctor bhimrao ambedkar का गवर्नमेंट हाई स्कूल में दाखिला हो गया, इनकी एडमिशन करवा दिए। इनके जो पिताजी थे सितारा के छावनी नाम के जगह के गवर्नमेंट हाई स्कूल में भीमराव अंबेडकर के का एडमिशन करवा दिए और वहीं से doctor bhimrao ambedkar जो है ना अपना नाम के आगे अंबेडकर लगाना शुरू कर दिया। देखिए doctor bhimrao ambedkar को सर नेम मिला था अम्बा वाडेकर लगाने के लिए, क्योंकि जो इनके दादाजी थे ना वो अम्बा वाडेकर के रहने वाले थे, तो इसीलिए मतलब इनको सर नेम मिला था कि आप अम्बा वाडेकर लगा दीजिए अपने नाम के आगे। लेकिन doctor bhimrao ambedkar जो है अपने नाम के आगे अम्बा वाडेकर ना लगाकर अंबेडकर लगा दिया। मतलब अम्बा वाडेकर बोलने में उतना अच्छा नहीं आ रहा है, मतलब बोलने की सहूलियत के लिए वो अंबेडकर लिखवा दिए, रजिस्टर करवा दिए और वो अब अंबेडकर लगाकर ही पढ़ाई मुकम्मल की, अपनी पढ़ाई पूरी की, ठीक है। और भीमराव छः साल के ही थे कि उनकी माँ भीमबाई का इंतकाल हो गया। आप लोगों को ये तो समझ में आ ही गया होगा कि भीमराव अब छः साल के थे तो उनकी माँ भीमबाई का इंतकाल हो गया। चुनांचा यानी कि इसीलिए राम जी की बहन ने, यानी कि राम जी, राम जी मालोजी सकपाल, डॉक्टर भीमराव के पिताजी जो थे राम जी मालोजी सकपाल, उनकी बहन ने खानदान की देखभाल शुरू कर दी। भीमराव को अब कड़वी सच्चाई का एहसास होने लगा था। उनको एहसास होने लगा था कि वो एक अछूत जात में पैदा हुए हैं और वो देख रहे थे कि किस तरह अछूत और दलित जात के लोगों के साथ व्यवहार और भेदभाव किया जा रहा है, और इसीलिए उनको एक कड़वी सच्चाई का मतलब एहसास होने लगा। अब आगे क्या हुआ मैं आप लोगों को बताती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो फटाफट ले लीजिए, आगे बहुत ढेर सारी जानकारी है जिसे आप लोगों को जानना ज़रूरी है, ठीक है। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब देखिए आगे क्या हुआ। राम जी की सितारा वाली नौकरी ख़त्म हो गई। जो वो सितारा में काम करते थे, जहाँ पर नौकरी मिली थी, वो नौकरी ख़त्म हो गई। और हुआ ये कि उनका ख़ानदान जो है वो मुंबई चला गया, यानी कि मुंबई आ गया। और उसके बाद से मुंबई में ही एल्फिंस्टन हाई स्कूल में doctor bhimrao ambedkar का दाखिला हुआ, एडमिशन हुआ। और ये जो एल्फिंस्टन हाई स्कूल का माहौल है doctor bhimrao ambedkar के लिए उस वक्त मतलब नामुआफिक था, क्योंकि उनके साथ भेदभाव किया जाता था एल्फिंस्टन हाई स्कूल में। वहाँ के जितने भी स्टूडेंट थे, छात्र छात्रा थे, वो doctor bhimrao ambedkar के साथ भेदभाव किया करते थे, नीची भरी नज़रों से देखते थे। उसके बाद से स्टूडेंट तो स्टूडेंट, टीचर भी वहाँ के मतलब doctor bhimrao ambedkar को हकारत और नफ़रत भरी नज़रों से देखा करते थे, ठीक है। तो वहाँ पर भेदभाव होता था doctor bhimrao ambedkar के साथ। लेकिन doctor bhimrao ambedkar जो है ना, वो सारे अपनी बेइज्जती को बर्दाश्त करते, अपने स्कूल की हर एक एक बेइज्जती बेइज्जती को बर्दाश्त करते और उसका करारा जवाब वो पता है किस तरह दिए, उन्नीस सौ आठ ईस्वी में मैट्रिक पास करके। उन्होंने सोचा कि कर लो मेरी जितनी बेइज्जती करनी है, देखना मैं मैट्रिक का इम्तहान ज़रूर पास करूँगा। और उन्नीस सौ आठ ईस्वी में उन्होंने मैट्रिक का इम्तहान पास कर लिया। और ऐसा पहली बार हुआ था कि अछूत और दलित ख़ानदान में कोई छात्र है, कोई स्टूडेंट है जो मैट्रिक का इम्तहान पास किया है, ठीक है। वो doctor bhimrao ambedkar ही थे जिन्होंने पहली बार अछूत ख़ानदान में मैट्रिक का इम्तहान पास किया। और ये सभी जितने भी अछूत थे उनके लिए बहुत बड़ी बात थी और इसीलिए जलसा भी हुआ, क्योंकि ये मैट्रिक का इम्तहान पास कर लिए थे। सारे जितने भी लोग थे वो जलसा मनाए, खुशी मनाए। और फिर एक तरह से doctor bhimrao ambedkar को मोटिवेशन मिला कि मुझे और आगे पढ़ाई करनी चाहिए। जब मैट्रिक का इम्तहान पास कर लिया तो मुझे और आगे पढ़ाई करनी चाहिए। तो फिर उन्होंने एल्फिंस्टन कॉलेज में दाखिला लिया, एल्फिंस्टन हाई स्कूल को छोड़ दिया, अब एल्फिंस्टन कॉलेज में उन्होंने एडमिशन करवाया और उन्नीस सौ बारह ईस्वी में उसी कॉलेज से, एल्फिंस्टन कॉलेज से ही उन्होंने बीए की डिग्री हासिल कर ली, यानी कि बीए भी कर लिया। और उसके बाद वह अमेरिका चले गए। कहाँ चले गए? अमेरिका चले गए। और उसके बाद से वहीं पर कोलंबिया यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया, अमेरिका के कोलंबिया यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। और उसी यूनिवर्सिटी से मुआशियात में एमए किया। मुआशियात मतलब समझते हैं ना, इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र को ही मुआशियात कहते हैं, ठीक है। तो मुआशियात में उन्होंने एमए कर लिया और उसके बाद उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में उन्होंने पीएचडी की डिग्री भी हासिल कर ली। उन्नीस सौ सोलह में उन्होंने पीएचडी भी मतलब कर ली, ठीक है। उसके बाद उसी साल वह इंग्लैंड चले गए। ये जो उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में पीएचडी की डिग्री हासिल कर ली तो उन्नीस सौ सोलह में ही वो इंग्लैंड चले गए और लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में दाखिला ले लिया। लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में उन्होंने एडमिशन करवाया और करवा कर साथ ही में इकोनॉमिक्स में एमएससी और बैरिस्ट्री की तैयारी करना शुरू कर दिए। इकोनॉमिक्स में एमएससी और बैरिस्ट्री की तैयारी करना शुरू कर दिए इसी स्कूल से। लेकिन उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में उनका तालीम रुक गया। कोई वजह था, उसके बाद से इनके पास पैसे का भी प्रॉब्लम था, फीस नहीं दे पाते थे और उसके बाद से बहुत सारी प्रॉब्लम आ गई थी जिसकी वजह से उनका उन्नीस सौ सत्रह में पढ़ाई रुक गई। तो उन्होंने क्या किया, हिंदुस्तान वापस आ गए। हिंदुस्तान वापस आकर प्रोफेसर ऑफ कॉमर्स और इकोनॉमिक्स की हैसियत से सिडी होम कॉलेज में उन्नीस सौ अट्ठारह से लेकर उन्नीस सौ बीस तक मुलाजमत की। देखिए, जब वो हिंदुस्तान आए तो प्रोफेसर ऑफ कॉमर्स और प्रोफेसर ऑफ इकोनॉमिक्स, यानी कि वो प्रोफेसर बनकर सिडी होम कॉलेज में जॉब करने लगे और उन्नीस सौ अट्ठारह से लेकर उन्नीस सौ बीस तक उन्होंने जॉब की और उससे जो भी उनको तनख्वाह मिला, जो भी पैसा मिला, उसको इकट्ठा किए और इकट्ठा करने के बाद उसको ली और फिर उन्नीस सौ बीस में इंग्लैंड में चले गए। ठीक है, उन्नीस सौ बीस में फिर इंग्लैंड चल गए और वहाँ पर अपनी अधूरी तालीम पूरी की। देखिए, वो हिंदुस्तान आए थे पैसा कमाने के लिए, जॉब करने के लिए, ताकि वो पैसा मतलब कमा सके, उनको जो भी तनख्वाह मिले उसे बचा कर रख ले और वो अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर सके। देखिए, इनके पास कितना मोटिवेशन था, पैसा नहीं था लेकिन इन्होंने जॉब की और जॉब करने के बाद जो भी पैसा मिला उसको पैसा इकट्ठा करने के बाद ये फिर से इंग्लैंड चले गए और वहाँ पर जो उनकी अधूरी पढ़ाई थी उनको मुकम्मल की, यानी कि पूरी की। ठीक है, और उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में एमएससी और उन्नीस सौ तेईस ईस्वी तेईस ईस्वी में डीएससी की डिग्री हासिल की। उन्नीस सौ इक्कीस में एमएससी कर लिया उन्होंने और उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में इन्होंने डीएससी की डिग्री हासिल की, डीएससी कर लिया और बैरिस्ट्री भी पास कर ली। अब इनका पढ़ाई पूरी तरीके से मुकम्मल ही हो गया, ये पूरी तरह से शिक्षित हो गए, जो भी ये बनना चाहते थे ये बन गए, इनमें तैयार हो गए। और फिर अब वो हिंदुस्तान वापस आए। हिंदुस्तान वापस आकर उनकी तो पढ़ाई पूरी हो गई थी। अब हिंदुस्तान जब वापस आए तो ये जो अछूत और दलित लोगों के साथ भेदभाव किया जाता था, अब इसके खिलाफ उन्होंने तहरीक चलाई, आंदोलन चलाया। ठीक है, और आंदोलन चलाने के बाद उन्होंने अछूत और दलित लोगों को तीन बातें बताई। ठीक है, पहली राय, पहली बात उन्होंने अछूतों को ये राय दी और ये बात बताई कि देखिए, आप जो अपना आम अखलाकी बर्ताव है उसको बदलिए। जो आप बर्ताव करते हैं बड़े बड़े ऊंचे ख़ानदानों के साथ उसको बदलिए, अपने बर्ताव को चेंज कीजिए। जिस तरह बड़े लोग रहते हैं ना उस तरह आप रहिए, ठीक है, और अपना बर्ताव बड़े लोगों की तरह रखिए। दूसरी बात उन्होंने ये बताई कि आप अपने तलफ़्फ़ुज़ को सुधारिए। जो भी लफ्ज़ आप जो भी अपनी ज़ुबान से बोल रहे हैं, जो भी लफ्ज़ों को उसको अच्छे तरीके से बोलिए और सही सही लफ्ज़ों का यूज़ कीजिए, ठीक है। और तीसरी उन्होंने अछूतों को ये राय दी कि आप जो है ना आप अपने ख्यालात को चेंज कीजिए, नीचे ख्यालात की तरह ना सोचिए। जिस तरह ऊंचे ऊंचे लोग सोचते हैं ना उस तरह अपना ख्यालात, अपना माइंड रखिए, बड़े बड़े लोगों की तरह सोचिए। इस तरह अगर आप व्यवहार करेंगे ना, और जो छोटी छोटी काम है जैसे कि चप्पल सिलना या फिर झाड़ू लगाना, कूड़ा कचरा साफ़ करना, इसको मत कीजिए, ठीक है। आप बड़े लेवल की तरह रहिए, बड़े लोगों की तरह रहिए, ठीक है। तो ये सारी राय दिए और उन्होंने तहरीक चला दी, आंदोलन चला दी अछूत और दलित लोगों के साथ जो भेदभाव किया जाता था उसके खिलाफ। और उस ये जब आंदोलन चलाए थे तो बहुत सारे लोग जो है ऊंचे जाति के लोग वो doctor bhimrao ambedkar से आ, मतलब वो गुस्सा भी हो गए थे, नफ़रत भी हो गया था उन लोगों को कि मतलब ये अछूत का सपोर्ट कर रहे थे। लेकिन उनसे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा, कितना भी लोग उनकी बुराई क्यों ना कर ले, doctor bhimrao ambedkar को कोई फ़र्क नहीं पड़ा। उन्होंने अछूत के, के साथ जो भेदभाव किया जाता था उसके खिलाफ आंदोलन भी चलाया और जीत भी गए। वो जो भी भेदभाव ख़त्म करना चाहते थे वो ख़त्म कर दिए और उसके बाद से अछूत और दलित जात के साथ कोई भी भेदभाव नहीं करता था। अब सभी लोग समाज में बराबर हो गए। अछूत भी, अछूतों को भी यानी कि जो भी दलित जात से बिलोंग करते थे उनको भी बराबर का हक मिलने लगा समाज में, ठीक है। तो ये सारी अहम योगदान doctor bhimrao ambedkar ने मतलब हमारे हिंदुस्तान में दी है। और चौदह बरस की उम्र, ये भी जानना ज़रूरी है, चौदह बरस की उम्र पाँचवीं दर्जा के तालिब इल्मी के ज़माने में, जब doctor bhimrao ambedkar चौदह साल के थे और पाँचवीं दर्जा में पढ़ते थे, यानी कि पाँचवीं क्लास में पढ़ते थे, तो उनकी शादी जो है नौ बरस की लड़की रामाबाई से हुई थी। याद रखिएगा, रामाबाई से हुई थी। लेकिन रामाबाई के इंतकाल होने के बाद उन्होंने ऊंची जात की तालीम याफ्ता खातून से शादी कर ली। रामाबाई के इंतकाल होने के बाद वो दुनिया से रुखसत हो गई, तो उनके इंतकाल के बाद जो है ना doctor bhimrao ambedkar दूसरी शादी की दूसरी शादी किए, वो भी नहीं तो ऊंची जात की तालीम याफ्ता पढ़ी लिखी लड़की से, ठीक है। और आगे बढ़िए, पाँच सितंबर उन्नीस सौ छप्पन की रात को वह सोने गए तो सोए ही रह गए। इसका मतलब आप लोग समझते हैं ना, आप लोग बहुत ज़्यादा समझदार हैं। सोए गए, सोए सोने गए तो सोए ही रह गए, इसका मतलब क्या, वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। पाँच सितंबर उन्नीस सौ छप्पन की रात वह सोने के लिए बिस्तर पर गए तो नींद ही में उनकी वफ़ात हो गई, उनकी मौत हो गई, वो सोए ही रह गए। I think आप लोगों को जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया। और भी बहुत सारे अहम योगदान हमारे हिंदुस्तान में doctor bhimrao ambedkar ने निभाई है।
वो पंडित जवाहरलाल नेहरू और गांधी जी के साथ भी बहुत सारे कदम उठाए हैं, बहुत सारे काम किए हैं, ठीक है। जो भी आप लोगों के बुक में दिया गया था हर एक एक पॉइंट में आप लोगों को बता दी। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और उसके बाद से वीडियो अच्छा लगा और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई तो आप लोग तो लाइक शेयर वगैरह तो कर ही दिए होंगे। तो चलिए फिर मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।